हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 21 फरवरी 2022 और 11 आज के 11 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो ये दोस्तों कुछ अपडेट्स हैं, ये तो आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है। और अभी जो आज की अपडेट्स हैं वो भी यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, तो सभी के सभी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो जहरीली शराब मामला, चार सहायक आयुक्तों को नोटिस, हड़कंप। ड्यूटी के ड्यूटी में कोताही पर आबकारी विभाग में तैनात मंडी के दो और कांगड़ा हमीरपुर के एक एक अफसर से जवाब तलब। तो यहाँ पर जो है दोस्तों जहरीली शराब मामले में सरकार ने जीरो टॉलरेंस की नीति अख्तियार कर ली है। तीन एक्साइज इंस्पेक्टरों को निलंबित निलंबित करने के बाद राज्य एवं एवं आबकारी विभाग के चार असिस्टेंट कमिश्नरों की जवाबदेही सुनिश्चित करते हुए उन्हें कारण बताओ नोटिस जो है जारी किया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों हिमाचल में तीन एक्साइज इंस्पेक्टरों को पहले ही निलंबित किया जा चुका है। तो ये पूरी अपडेट है, पूरा आप देख सकते हो। आपको यहाँ पे जहरीली शराब का ये मामला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल पुलिस बैंड ने टॉप बारह में बनाई जगह। तो हिमाचल पुलिस के band the harmony of pine ने निजी चैनल के एक शो हुनरबाज में शानदार प्रस्तुति देकर टॉप बारह में जगह बना ली है। शो में फिल्म डायरेक्टर रोहित शेट्टी और करण जौहर ने भी उनकी ज़बरदस्त तारीफ़ की है। इस दौरान पुलिस टीम ने रोहित की फिल्म का म्यूज़िक भी बजाया। इसके बाद रोहित ने अपनी फिल्म ने में हिमाचल पुलिस टीम को बैकग्राउंड म्यूज़िक देने का न्योता भी दिया है। दरअसल बैंड को टॉप बारह में सीधी एंट्री हासिल हो गई है। रविवार को जो है ये यहाँ पे शो का प्रसारण हुआ था और माना जा रहा है कि हिमाचल पुलिस का बैंड इस शो के अंतिम दौर तक पहुँचेगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही। वीकेंड पर घटी सैलानियों की संख्या, पार्किंग खाली। पंजाब में बोटिंग का वीकेंड टूरिज्म पर असर। पंजाब चुनाव के लिए मतदान के चलते इस वीकेंड पर शिमला में सैलानियों की संख्या घटने में से पर्यटन कारोबार को नुकसान हुआ है। शहर में वीकेंड पर पार्किंग भी खाली रही है। माल रोड के लिए लिफ्ट का इस्तेमाल घटने से पर्यटन विकास निगम की आय में भी करीब पचास फीसदी की गिरावट आई है। शनिवार के बाद रविवार को शिमला और कुफरी में सैलानियों की रौनक बेहद कम रही है। शिमला से दूरी कम होने के कारण वीकेंड पर शिमला आने वाले कुल सैलानियों में करीब पचास फीसदी पंजाब और चंडीगढ़ से पहुंचते हैं। वीकेंड पर शिमला में बड़ी संख्या में सैलानी पहुंचे थे। शुक्रवार, शनिवार और रविवार को औसतन छः से सात हज़ार पर्यटन वाहन रोज़ाना शिमला पहुंचे, लेकिन इस हफ्ते पर्यटन वाहनों की संख्या करीब आधी रह गई है और शुक्रवार से रविवार तक रोज़ाना औसतन तीन हज़ार से पैंतीस सौ वाहन ही शोघी बैरियर से शहर में दाखिल हुए हैं। तो ये दोस्तों कुछ अपडेट है, पूरी जानकारी आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। तो दोस्तों ये एक अच्छी अपडेट है। कामगारों के बच्चों को पीएचडी के लिए मिलेंगे एक दशमलव दो ज़ीरो लाख, यानी कि एक दशमलव बीस यहाँ पे लाख रुपए यहाँ पे मिलेंगे। हिमाचल प्रदेश भवन एवं अन्य निर्माण का, का, कामगार कल्याण बोर्ड के उपाध्यक्ष ने कहा कि सरकार ने कामगारों के कल्याण के लिए कई योजनाएं शुरू की हैं। बोर्ड के पास पंजीकृत मजदूरों के बच्चों को पहली कक्षा से पीएचडी तक की पढ़ाई करने का प्रबंध किया गया है। देश में अभी तक किसी भी बोर्ड ने ऐसा नहीं किया है। तो यहाँ पर जो है इनकी मंजूरी सरकार ने कैबिनेट में मंजूरी दी है। जल्द एक दर्जन से ज़्यादा और योजनाएं बनाकर सरकार के समक्ष रखी जाएंगी। और यहाँ पर जो है कल्याण बोर्ड के पास पंजीकृत होने के लिए किसी भी कामगार को नब्बे दिन का कार्य करने का प्रमाण पत्र अनिवार्य है। इसके बाद संबंधित मजदूर बोर्ड की वेबसाइट पर पंजीकरण करवा सकता है। पंजीकृत मजदूर को पंद्रह तरह की सुविधाएं मिलेंगी। इसके तहत मजदूर के बच्चे को पीएचडी की पढ़ाई के लिए एक लाख बीस हज़ार, दो बच्चों की शादी के लिए इक्यावन इक्यावन हज़ार, विकलांगता पेंशन के अलावा बेटी के जन्म पर उसके नाम पर इक्यावन हज़ार रुपये की एफडी करवाई जा रही है। मजदूर के बच्चों को पढ़ाई के दौरान हॉस्टल खर्च के रूप में बीस हज़ार अतिरिक्त जो है दिए जा रहे हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। नैर चौक कैंसर अस्पताल तैयार, अब लगेगी आधुनिक मशीनें। कीमो और रेडियोथेरेपी की मिलेगी सुविधा। पाँच जिलों के मरीज होंगे लाभान्वित। आईजीएमसी टांडा और पीजीआई जाने से मिलेगी निजात। पच्चीस करोड़ रुपए से लगेगी मशीन। पैलिएटिव कीमोथेरेपी की सुविधा। लोप्रोस्कोपी के जरिए कैंसर की नस में जाएगा इंजेक्शन। कोबाल्ट थेरेपी से होगा इलाज। तो ये दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका बहुत अच्छा भी फ़ायदा सभी को होगा। अब कहीं दूर नहीं जाना पड़ेगा ना। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। बारह घंटे में बिक गए टी ट्वेंटी मैचों के सस्ते टिकट। तो रात बारह बजे तक ही बुक हो गए सात सौ पचास रुपये के सस्ते टिकटों का ईस्ट स्टैंड। एक हज़ार रुपये से अधिक के टिकट अभी भी उपलब्ध। तो ये दोस्तों देख सकते हो आप यहाँ पे। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में छब्बीस और सत्ताईस फरवरी को भारत श्रीलंका टीम के मध्य होने वाली टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों के सस्ते टिकट करीब बारह घंटे में ही बिक गए। रात बारह बजे तक सात सौ पचास रुपये के टिकट वाला ईस्ट स्टैंड बुक हो चुका था। दोपहर करीब दस बजे तक स्टैंड दूसरा स्टैंड को भी बिक्री के बंद बाद जो है बंद कर दिया गया। भारत श्रीलंका के बीच दोनों टी ट्वेंटी मैचों के लिए एचपीसी प्रबंधन ने दो स्टैंड सस्ते टिकटों को बिक्री के लिए खोले थे। तो ये दोस्तों अभी यहाँ पे बिक गए सभी के सभी। और भारत और श्रीलंका के खिलाड़ियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑनलाइन होंगी।
पर्यटकों के लिए आज से बंद हो जाएंगे स्टेडियम के गेट। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। एनसीसी के बीईई सर्टिफिकेट की पाँच सौ इकहत्तर ने दी परीक्षा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। तीन सौ अट्ठानवे अभ्यर्थियों ने एलडीआर क्लर्क की परीक्षा दी है। तो ये पोस्ट कोड आप, आपका नौ सौ पच्चीस और इसका एग्ज़ाम जो है अभी हुआ है, तो इसके लिए तीन सौ अट्ठानवे अभ्यर्थियों ने ये परीक्षा दी है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। इस बार सीसीटीवी की निगरानी में होगी छात्रवृत्ति परीक्षा। एससीईआरटी सोलन लेगा national mean means cum merit scholarship परीक्षा, भेजनी होगी रिकॉर्डिंग। छः मार्च को होगा पेपर, तो छः मार्च उनका पेपर है। उनहत्तर परीक्षा के अंदर किए गए स्थापित साइट पर एडमिट कार्ड भी किए जारी। तो ये दोस्तों अपडेट है यहाँ पे। चलिए अभी हम फटाफट से बात कर लेते हैं जो आपके द्वारा जो क्वेश्चन पूछे गए होते हैं, HPU UG exam कब तक होंगे। दोस्तों HPU UG के एग्ज़ाम और जो नोटिफिकेशन था एग्जामिनेशन फॉर्म भरने वाला, उसमें अप्रैल में कहा गया था, और वैसे भी अभी मार्च में आपके पीजी के एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो अप्रैल में आपके यूजी के एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, कब होंगे? अप्रैल में आपके यूजी के एग्ज़ाम। ओके, दूसरा है कि क्या रेगुलर प्राइवेट आई शेड्यूल जो स्टूडेंट्स हैं पीजी के या यूजी के, जो भी कोई भी, अभी पीजी की डेट शीट आई तो पीजी की बात कर लेते हैं ना, तो जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं पीजी के या प्राइवेट है या आई शेड्यूल, उनकी डेट शीट अलग अलग होती है? नहीं, उन सभी की डेट शीट सेम ही रहती है, क्योंकि सभी सब्जेक्ट सेम ही होते हैं तो डेट शीट भी सेम ही रहती है उनकी। ठीक है, तो आप देख लेना आपकी डेट शीट वहीं रहती है, सेम ही डेट शीट होती है, चाहे वो रेगुलर हो, प्राइवेट हो या आई शेड्यूल के स्टूडेंट्स हो। ठीक है, अच्छा तीसरा क्या है? तीसरा था यहाँ पे HPU UG PG results कब तक आएंगे। दोस्तों एचपीयू चाहे वो यूजी का रिजल्ट्स हो चाहे पीजी का रिजल्ट्स हो, कम से कम तीन चार महीने तो तीन चार मंथ्स तो यहाँ पे लग ही जाते हैं रिज़ल्ट आने को। अभी देखो जैसे किसी एग्ज़ाम दिसंबर में हुए होंगे तो अभी जनवरी में तो हॉलीडेज़ थी, फरवरी मार्च अप्रैल, मार्च अप्रैल तक आप उम्मीद रख सकते हो उनके रिज़ल्ट की। और हाँ ठीक है, और दोस्तों ये इसलिए है क्योंकि अभी ये पहले देंगे आपका जो फाइनल वाले हैं ना उनका रिज़ल्ट पहले देते हैं, उसके बाद जो बचते हैं जैसे अभी फोर्थ सेमेस्टर का रिज़ल्ट कुछ सब्जेक्ट का आया था, जैसे बोटनी वगैरह, एमएससी बोटनी का रिज़ल्ट आया था, है ना, तो उनका पहले देंगे वो फोर्थ सेमेस्टर वालों का, फिर उसके बाद सेकंड के ऊपर आएंगे जो उन्होंने दिए थे सेकंड के, वो सेकंड में बाद में आएगा, पहले आएगा फोर्थ सेमेस्टर का। ठीक है, तो बोटनी वगैरह का तो आ गया बट बाकियों का नहीं आया अभी तक। अभी सिर्फ तीन चार स्ट्रीम्स का ही आया है, जो तीन चार कोर्सेज हैं, बोटनी का हो गया, दो तीन का आया अभी ना, बाकियों का नहीं आया, तो उनका भी बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगा रिजल्ट। ठीक है, सभी का रिजल्ट आपको पहले फोर्थ सेमेस्टर वाले जो फाइनल वाले हैं उनका देखने को मिलेगा।
ठीक है। तो ये है कि आप जब आपके एग्ज़ाम हो उससे तीन चार महीने आप एक्स्ट्रा लगा लो, उसके बाद ही रिज़ल्ट आता है। इस बार जनवरी में छुट्टियां थी तो उसको इसमें इंक्लूड मत करना, क्योंकि छुट्टियों में तो आपको पता है चेक चेक वगैरह नहीं होंगे पेपर, तो उससे उसके छोड़ के तीन चार महीने आप रख लो, ठीक है। जनवरी को छोड़ के तीन चार महीने का आप टाइम रख लो, तो तब तक आपका रिज़ल्ट आ जाता है, ठीक है। तो अभी जिसके एग्ज़ाम अक्टूबर नवंबर नवंबर में होंगे, तो नवंबर में अगर आपके एग्ज़ाम हुए हैं तो दिसंबर जनवरी छोड़ दो, फरवरी मार्च मार्च अप्रैल तक आपका रिज़ल्ट फिर आ सकता है, ठीक है। दोस्तों यही थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। और यूजी का रिज़ल्ट बोल रहे थे और पीजी का, तो पीजी का तो भी आ रहा है फोर्थ सेमेस्टर का, तीन चार का आ चुका है, बाकी का भी जल्द आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इन्होंने पहले ही बोला था कि जो दूसरे बाकी हैं उनको टाइम लगेगा थोड़ा रिजल्ट बनने में, बट जो फोर्थ सेमेस्टर वाले हैं उनका रिजल्ट जल्द ही ये घोषित करेंगे, पहले बोला था, ठीक है। तीन चार का तो आ चुका है, बाकी को अभी जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगा। यही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर कोई आपका क्वेश्चन है तो वो भी मुझे कमेंट करके बता देना, ठीक है। Thank you.